नमस्कार दोस्तों and welcome back to your own channel first investment. So दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि Nifty 10,000 तक जा सकता है क्या, Nifty Crash कर सकता है क्या, स्टॉक मार्केट पे दोबारा एक Crash आ सकता है? तो गाइस वो पूरी आपको नॉलेज प्रोवाइड कराने के लिए मैं आपको Nifty के चार्ट पे लेकर जाऊंगा और वहां पर आपको बताया जाएगा कि Nifty पे क्या पॉसिबिलिटी है, क्या Nifty 11,200 तक जा सकता है या फिर Nifty 10,000 तक जाएगा। तो वो पूरी नॉलेज आपको चार्ट्स पे प्रोवाइड होगी। और एक इम्पॉर्टेंट बात और गाइस कि यहाँ पर आपको एक BEST OPTION STRATEGY भी प्रोवाइड करवाई जाएगी और उस BEST OPTION STRATEGY पे अगर Nifty इस लेवल से 10,600 से ऊपर भी जाता है तो भी फायदा देगा, 10,000 तक भी आ जाएगा Nifty तो भी फायदा देगा। तो ये OPTION STRATEGY आपके साथ है, बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ी कॉम्प्लेक्स होगी तो कॉपी पेन में रखिएगा अपने पास और नोट करते रहिएगा। तो एक बार चार्ट्स पे हम एक्सप्लेन कर देते हैं कि क्या प्रोसीजर है, उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अपने OPTION STRATEGY पे। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना गाइस बीच पे, और शेयर करना मत भूलिएगा कि और लोग भी इसका फायदा उठा सकें। तो हम लोग सीधा चार्ट्स की तरफ बढ़ते हैं अपने और यहाँ पर हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले मैंने चार्ट ओपन करके रखा हुआ है। अब यहाँ पर थोड़ी थोड़ी बातें मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि हाई देखते हैं तो हाई था इसका 12,400 का, लो की बात करें तो 7,500 है। तो यानी कि अप्रोक्सीमेटली हमने देखा कि एक शार्प फॉल, अगर आप देख पा रहे हैं एक स्ट्रेट फॉल है, स्ट्रेट फॉल। और जब फॉल आने के बाद हमने देखा एक रिकवरी आई है ये, तो रिकवरी में हम लोग क्या देख रहे हैं कि हायर हाइज हायर लोज बन रहे हैं, देख पा रहे हैं। मतलब अगर जब शार्प फॉल जो आई वो आई 20 फरवरी से लेकर हमने देखा था कि 23 मार्च तक, मतलब 20 मार्च तक आ गई थी। तो एक महीने के अंदर आप खुद देख पा रहे हैं ये एक महीने के अंदर कहां से आ गया था, 12,200 से लेकर 7,500 तक, इतनी शार्प फॉल आई है। बट हम देख रहे हैं कि दो, अ, बीस मार्च से लेके करंट डेट हो गई है, अगर हम बात करें 14 जुलाई तक, तो आप यहाँ पर खुद देख सकते हैं कि 3 महीने 4 महीने के अंदर अंदर तक अभी तक ये अपने हाई तक नहीं पहुंच पाया। तो इससे क्या पता चलता है कि जब फॉल आया मार्केट पे तो एक शार्प फॉल आया, बट उसे रिकवर कर, वो, वो रिकवर भी नहीं कर पा रहा। मतलब शार्प फॉल एक महीना के अंदर अंदर आ गया, बट 4 महीने बीत चुके हैं, बट अभी तक उसको हम रिकवर नहीं कर पाए हैं। ये बात आप लोग समझ रहे हैं। और आपको मैं एक और चीज दिखाता हूँ। अब हम लोग क्या करेंगे, बेसिक सिर्फ सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनाएंगे ट्रेंड लाइन से और फिबोनाची का यूज करेंगे, कोई पैटर्न्स के बारे में स्टडी नहीं करेंगे, क्योंकि आप लोगों के लिए बहुत ईजी बनाऊंगा मैं ये वाला वीडियो कि आप लोगों को समझ में भी आए और इन फ्यूचर अगर आपको ट्रेड लेना हो तो आपको पता भी चल जाए। तो पूरी वीडियो एंड तक देखिएगा और एंड पे आपको OPTION STRATEGY बताई जाएगी।
तो यहाँ पर मैं अब ट्रेंड लाइन का यूज़ करता हूँ। अब देखिए सबसे पहले हम ट्रेंड लाइन एनालिसिस करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ट्रेंड लाइन एनालिसिस कर ली, एक सपोर्ट पे ट्रेंड लाइन बनाई और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक रेजिस्टेंस पे ट्रेंड लाइन बना ली, यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आप देखिएगा कि जब मैंने यहाँ पर ये दोनों ट्रेंड लाइन ड्रॉ करी तो मुझे ये चीज़ क्या बता रही है। सबसे पहली बात, ठीक है, यहाँ पर आप देखिएगा कि ये वाली जो नीचे वाली लाइन है, ये वाली लाइन, ये हमारे लिए क्या काम कर रही है, सपोर्ट का। देख पा रहे हैं, ये सेकेंड टाइम सपोर्ट था, थर्ड टाइम सपोर्ट था। यहाँ पर first time resistance, second time resistance, fourth time, third time resistance, fourth time and multiple बार यहाँ पर रेजिस्टेंस आया। देख पा रहे हैं, फिफ्थ, इसे हम फिफ्थ कर देते हैं। तो आप देख रहे थे कि पांच बार रेजिस्टेंस था, तीन बार सपोर्ट लिया इसमें। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं, एक बात और नोटिस करिए, क्या नोटिस करने वाली चीज है कि ये वाला अपना बॉटम है, उसके बाद बॉटम कहाँ बना है, यहाँ पे, उसके बाद बॉटम कहाँ बना है, इधर, थर्ड फोर्थ बॉटम कहाँ बना है, इधर। अब इस बात को देख रहे हैं कि बॉटम जो है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो रहा है, मतलब हायर बॉटम बन रहा है, हायर लो, जो लोज है ना, ये वाले लो देख रहे हो, ये वाला लो इस, ये वाला लो इसके ऊपर है, ये वाला लो इसके ऊपर है, ये वाला लो इसके ऊपर है और ये वाला लो इसके ऊपर है, तो हायर लो बन रहा है। इंपॉर्टेंट चीज है, बात को ध्यान से सुनिएगा। उसके बाद ये वाला हाई था, ये वाला हाई था, ऊपर जा रहा है, फिर एक हाई ऊपर एक और ये वाला ये बनाया, हायर हाई बना रहा है, फिर इधर गया ऊपर, एक बार दोबारा और ऊपर गया, फिर ऊपर गया। मतलब क्या बना रहा है कि हायर लो बना रहा है और हायर हाई बना रहा है। अब इसका क्या इंडिकेशन हुआ कि मार्केट जो है वो है पॉजिटिव, क्योंकि हायर ऐसे जा रही है मार्केट, मतलब अपने लो को भी ब्रेक नहीं कर रही है और हाई को ब्रेक करके ऊपर जा रही है, तो मार्केट पॉजिटिव हुई। बहुत इजी लैंग्वेज में आपको बताया गया है, समझ में आया होगा आपको। अगर समझ में आया तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा गाइस। तो ये बात आप लोगों को समझ में आई। अब यहाँ पर आप देखिएगा, जब यहाँ रेजिस्टेंस मिलता है अपर साइड के रेजिस्टेंस वाली लाइन पे, तो हम क्या देखते हैं, एक शार्प फॉल आता है इधर साइड पे, जो कि सपोर्ट लाइन है। यहाँ रेजिस्टेंस दिखा है, एक फॉल आई, यहाँ रेजिस्टेंस दिखा है, एक फॉल आई। अब यहाँ पर आप देख रहे हो मल्टीपल बार एक रेजिस्टेंस आया, दोबारा नीचे आ रहा है, तो मतलब इस लाइन पर सपोर्ट ले सकता है। तो अगर इस लाइन की मैं बात करूँ तो क्या लेवल आ रहा है, 10,400 का, ठीक है। तो मतलब अभी ट्रेड कर रहा है 10,600 पे, तो मतलब अभी भी हम मान के चल सकते हैं कि 200 पॉइंट की एक गिरावट आ सकती है Nifty के अंदर, ठीक है। इतनी बात आप लोगों को समझ में आई। अब इस बात को हम लोग हटा देते हैं। अब हम लोग एक ट्रेंड लाइन एनालिसिस और करते हैं, वो क्या है, यहां पर देखिएगा, ये ट्रेंड लाइन एनालिसिस मैंने एक और करी है, ठीक है। एक मैं और बना देता हूं, इतनी बात आप लोगों को समझ में आई। अब यहाँ पर आप देखिएगा कि अब आप सोच रहे होंगे कि ये वाली जो कैंडल है और ये वाली जो कैंडल है, मैंने इन दोनों कैंडल को क्यों नहीं लिया। इतनी बात आप लोगों के दिमाग में आ रही होगी, आनी चाहिए। क्यों नहीं ली मैंने ये वाली कैंडल को? मेरा रीजन ये था कि एक महीने में या फिर दो महीने में ये एक या दो बार ही होता है ये वाली, मतलब यहाँ पर बंद हुई, कौन सा लेवल था ये वाला अगर मैं आपको बताऊं, जो कि 9600 का था, और 200 पॉइंट ऊपर खोली और 100 पॉइंट ऊपर जाके बंद हुई। तो ये महीने में एक बार ऐसा देखने को मिलता है या दो महीने में एक बार देखने को मिलता है। यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर क्लोजिंग हुई इस लेवल पे, ये वाली कैंडल की बात कर रहा हूँ, खुली कहाँ पर अगले दिन, यहाँ पे, और पूरी रिकवरी करके, मतलब एक ह्यूज गैप डाउन के बाद एक फुल रिकवरी, और जो लो जो पिछली की क्लोजिंग थी उसके ऊपर जाके बंद करी। तो ये महीने दो महीने में हमें एक बार देखने को मिलता है, तो इस कैंडल्स को मैं इग्नोर भी कभी कभार कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिएगा ये चीज मुझे क्या बता रही है, ये भी एक रेंज के अंदर काम कर रहा था और आज इसने इस रेंज को तोड़ दिया है एक रेड कैंडल के साथ। अब इस वाला जो है, ये जो चीज है, इसको हम क्या कहते हैं, सिमेट्रिकल ट्रायंगल। ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल, ये ट्रायंगल के अंदर है, ये देखिए ट्रायंगल कुछ इस तरीके से बना हुआ है, ये देख रहे हैं इस तरीके से ट्रायंगल बना हुआ है, मतलब शेयर इसके अंदर काम करता है, रेंज के अंदर ही ट्रेड करता है। आखिरी में जाते जाते हम देखते हैं कि यहाँ जगह ही नहीं बचती अंदर ट्रेड करने की, या फिर ये ऊपर तोड़ेगा या तो फिर नीचे तोड़ेगा। अगर ये ऊपर या नीचे तोड़ता है तो एक शार्प मूव आती है, आप बात समझ रहे हैं। और टारगेट क्या होता है, ये जो रेंज होता है, रेंज जितनी रेंज होती है उतना ही हम लोग टारगेट लेकर चलते हैं, या नीचे की तरफ या फिर ऊपर की तरफ। तो हमने क्या देखा, ये एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा था, रेंज के अंदर ट्रेड करते करते आगे जगह ही नहीं बची ट्रेड करने की, इस दोनों लाइन के अंदर जाके ट्रेड करने की जगह नहीं बची, तो इसने नीचे की तरफ तोड़ दिया। अब नीचे की तरफ तो तोड़ दिया, अब इसका टारगेट अगर मैं देखूं तो इसका टारगेट क्या आता है वो हम लोग देखते हैं। इसका टारगेट आता है अप्रॉक्स, उसके लिए मैं ये यूज करता हूं लो और बॉटम। तो इसका टारगेट आ रहा है, अगर मैं यहां से देखता हूं तो आ रहा है 99,080 का लेवल, सॉरी 9980 का लेवल। क्या लेवल आ रहा है, 9980 का, यानी कि अप्रॉक्स 10,000 का लेवल निकल के आ रहा है। देख पा रहे हैं, इस पैटर्न के थ्रू 10,000 का लेवल निकल के आ रहा है, मतलब यहां तक आ सकता है मार्केट। इतनी बात आप लोगों को क्लैरिफाई हो गई, सारी चीजें आप लोगों को बहुत अच्छे से बताई होंगी, बहुत ईजी वे में बताई होंगी, ठीक है। अब हम लोगों ने ट्रेंड लाइन एनालिसिस का यूज करा तो हमें पता क्या क्या चला। पहली ट्रेंड लाइन का यूज करा तो हमें पता चला कि यार Nifty कहाँ तक आ सकता है, Nifty आ सकता है 10,400 तक।
हमें पहली वाली जो ट्रेंड लाइन का यूज करा था उसमें क्या पता चला था, Nifty 10,400 तक आ सकता है। जब इन दोनों का यूज करा तो क्या पता चला, 10,000 तक आ सकता है। दोनों, दोनों पर्टिकुलर लेवल्स को याद रखेगा, आगे काम आने वाले हैं, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग एक चीज का और यूज करते हैं। अब ये बेसिक है, बहुत इंपॉर्टेंट बट बेसिक है, समझनी चाहिए, बहुत आप लोगों के लिए काम आने वाली है। क्या हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने देखा कि यार शेयर ने यहाँ से एक रिवर्सल करा, इस लेवल से ही तो ऊपर गया, ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, सॉरी इसको इग्नोर कर देते हैं, यहाँ तक गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया और यहाँ से फिर ऊपर गया। इतनी बात आप लोगों को समझ में आई। अब यहाँ पर अब आप देखिएगा कि मैं आपको क्या बताना चाह रहा हूँ। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि यार ये हाई था, ये हाई से मैंने एक लाइन ऐसे बना दी। अब मुझे क्या पता चल रहा है, मुझे ये पता चल रहा है कि जब यहां से शेयर ऊपर गया तो ये लेवल इसके लिए रेजिस्टेंस का लेवल था, रेजिस्टेंस था इसके लिए, क्योंकि देखो यहां पर एक बार टेस्ट करा, दो बार टेस्ट करा, तीन बार टेस्ट करा, जब यहां से ऊपर गया रेजिस्टेंस था। रेजिस्टेंस क्या होता है, जिसके ऊपर जाने में दिक्कत आती है शेयर को, और सपोर्ट क्या होता है कि जिसके नीचे जाने में दिक्कत आती है शेयर को, ठीक है। तो ये रेजिस्टेंस है क्योंकि इस लाइन के ऊपर जाने में दिक्कत आ रही है, बट यहां पर इसने तोड़ दिया ऊपर। जब इसने यहां पर ऊपर तोड़ा और दोबारा नीचे आया तो पहले ये इसके लिए रेजिस्टेंस था, जब दोबारा नीचे आया तो ये इसके लिए क्या बन गया, सपोर्ट बन गया, ठीक है। मतलब पहले रेजिस्टेंस था, ऊपर गया, नीचे आया, सपोर्ट बन गया, और यहां से ये ऊपर गया। इतनी बात आप लोगों को समझ में आई। अब मैं आपको एक और चीज दिखाना चाहूंगा, इसी में दिखाना चाहूंगा कि क्या एक्चुअल में आगे भी ये काम करा। अब यहां से ऊपर गया तो ये रेजिस्टेंस होगा इसके लिए, तो मैं ये लाइन ड्रॉ कर देता हूं, ठीक है, ये मैंने ड्रॉ कर दिया। अब यहां पर मुझे क्या पता चल रहा है कि यार पहले ये भी रेजिस्टेंस था, यहां से शेयर ऊपर गया, ये रेजिस्टेंस बन गया, फिर यहां से नीचे आ गया, फिर जब इसने ब्रेक करा एक्चुअल में और ऊपर गया तो ये दोबारा यहां पर आके देख पा रहे हो सपोर्ट ले रहा है। पहले यहां पर ये रेजिस्टेंस था, जब यहां पर ब्रेक करके दोबारा यहां आया तो ये सपोर्ट का काम कर रहा था। अब उसके बाद हमने क्या देखा कि ये इसे ऊपर गया, ये रेजिस्टेंस था, ये सपोर्ट था। सारी बातें आप लोगों को क्लैरिफाई हो रही है, यानी कि क्या बताने की कोशिश कर रहा हूं, जो हाई होता है जब उसको तोड़ देता है तो वहीं पर ही सपोर्ट लेता है। ये हाई था उसको तोड़ देता है तो यही सपोर्ट लेता है। इस हाई को यहाँ पर तोड़ दिया तो अब ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है भाई कि इस हाई को यहाँ पर तोड़ चुका है तो ये लाइन भी इसके लिए अब सपोर्ट का काम कर रही है। ये देख पा रहे हो कि मतलब पहले ये हाई था, ये वाले हाई को जब इसने तोड़ा तो यही हाई इसका सपोर्ट का काम करा, दोबारा आके छुआ और फिर ऊपर बढ़ गया। फिर या इसका हाई था, दोबारा नीचे आया, छुआ, फिर ऊपर बढ़ गया। अब ये वाला हाई को दोबारा यहाँ पर छू चुका है, दस हज़ार छः सौ को छू चुका है। तो अगर ये इसके नीचे जाता है, इस लाइन के नीचे, तो एक गिरावट आ सकती है। ध्यान से सुनेगा, गिरावट आ सकती है। बट अगर इस लाइन के ऊपर ही ट्रेड करता है तो दोबारा नया हाई लग सकता है, ठीक है। क्योंकि हम देख रहे हैं पीछे कि जब भी हाई को छू, जब भी हाई को ब्रेक करता है और उस पर दोबारा छूता है तो एक नया हाई बनता है। यहाँ पर भी हाई को ब्रेक करा, हाई को छुआ, फिर एक नया हाई बन गया। अब फिर से एक नया हाई बनाया, फिर छू रहा है, अब दोबारा अगर यहाँ से ऊपर जाता है एक नया हाई बन सकता है। समझ में आ रही है? छोटी छोटी बातें आपको बता रहा हूँ, क्लियर ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें वेट करना है कि ये वाली लाइन जो है वो ब्रेक हो नीचे, तभी हम लोग एक ट्रेड लेकर चलेंगे। क्लैरिफाई हो अभी तक आप सब लोगों को ये सारी चीजें जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अब हम लोग क्या यूज करेंगे, अब हम लोग फिबोनाची का यूज करेंगे। फिबोनाची में भी तो हमें देखना है कि कहाँ सपोर्ट और कहाँ रेजिस्टेंस है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं टॉप टू बॉटम का फिबोनाची लेता हूँ। ये मेरा टॉप था भाई और ये मेरा बॉटम था। जब मैंने टॉप और बॉटम फिबोनाची लिया तो मुझे क्या पता चला कि ये वाला जो लेवल आ रहा है, ये देखिएगा एक सेकेंड, ये वाला जो लेवल आ रहा है, ये ये देख पा रहे हैं, ये हाई था, तो मतलब यही सपोर्ट लेना चाहिए। ये सपोर्ट कौन सा है, 10,533 का। जब तक 10,533 ब्रेक नहीं होगा हमें ट्रेड नहीं लेना है, ध्यान से सुनेगा। अब ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट अगर मैं आपको बताऊं 10,500 से लेकर 10,530 या 540 बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। क्यों? सबसे पहले तो हाई का वो है, दूसरी बात 61.8% का फिबोनाची रेशियो का लेवल है। तो यानी कि अगर इसको यहाँ पर छूता है कल, तो यानी कि यहाँ से एक बार ऊपर की तरफ मूवमेंट कर सकता है और ऊपर जा सकता है ग्यारह हजार, ग्यारह हजार दो सौ तक, समझ पा रहे हैं। बट अगर इसको ब्रेक कर दे तो पहला टारगेट क्या होगा, ये जो कि इसका प्रीवियस लो है, प्रीवियस लो क्या आ रहा है 10,200, और नेक्स्ट क्या होगा ये जो कि 50% का रिट्रेसमेंट लेवल है जो कि आ रहा है दस हजार रुपए के लेवल में, ठीक है। अगर 10,500 या 10,480 ब्रेक हुआ, 10,500 साइकोलॉजिकल लेवल है तो मतलब उसके नीचे ही हम लोग ट्रेड लेंगे। 10,480 ब्रेक हुआ तो हम लोग शॉर्ट कर देंगे for a target of 10,200 से लेकर 10,000 का। बट अगर ये 10,500 से 10,500 छूता है, ठीक है, एक अच्छा सी काम बता रहा हूँ, ये आया कल फॉर एग्जाम्पल नीचे आता है और ये वाली कैंडल बना देता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं कैंडल दोबारा यही बनाता है, इसको ब्रेक नहीं करता। फिर हम देखते हैं कि अगली कैंडल बनाता है और ऐसे बना देता है, ये ग्रीन कलर की कैंडल है और इस कैंडल के ऊपर जाके क्लोज कर जाता है, समझ रहे हैं। तो यानी कि फिर हमारा क्या होगा, हमारा जो स्टॉप लॉस हो जाएगा वो चार दस हजार चार सौ अस्सी का हो जाएगा, हमारा टारगेट हो जाएगा 10,880 से लेके 11,000 तक का।
ठीक है, आप लोग, आप लोग ये वाली बात को समझिएगा तभी आपको फायदा मिलेगा। ठीक है, यही नहीं कि यहीं पर आ जाए मैं बाय बना लूं या फिर सेल बना लूं, नहीं, हमें यहाँ पर कैंडल आ गई रुक गई, अगली कैंडल आ गई यहाँ रुक गई, दूसरी तीसरी कैंडल पे जैसे ये वाली कैंडल को ब्रेक करके ऊपर क्लोज करती है, ये वाली कैंडल इन दोनों कैंडल के ऊपर क्लोज करती है, बाय बनाओ, स्टॉप लॉस ये रखो, टारगेट ये रखो। बट अगर इसके नीचे क्लोज कर जाती है, 10,400 के नीचे क्लोज कर जाती है, क्लोज कहने का मतलब है कि बंद हो जाए, ये नहीं कि दस हज़ार चार सौ, ten thousand four seventy nine चला गया तो मैं शॉर्ट कर दूं, नहीं, इसके नीचे बंद होना चाहिए। तो शॉर्ट करिएगा, आपका जो स्टॉप लॉस होगा वो 10,650 का होगा और, अ, टारगेट होगा 10,200 का और 10,000 का लेवल। ठीक है, सारी एनालिसिस आप लोगों को मैंने बता दी और सारी चीजें हमें क्या बता रही हैं कि शॉर्ट शॉर्ट शॉर्ट, बट यहां पर शॉर्ट करने की सलाह नहीं दे रही है, हमें इसके नीचे शॉर्ट करने की सलाह दे रही है। एक बार मैं 15 मिनट का चार्ट ओपन करता हूँ, बहुत अच्छी सी चीज बताना चाहूंगा। 10,400 का लेवल ही क्यों मैं आपको बता रहा हूँ, ये देखिएगा, यहां पर देखिएगा, ये एक रेजिस्टेंस था, ये वाली लाइन जो थी, ये वाली लाइन, उससे जब ब्रेक करा, यहाँ सपोर्ट लिया और फिर ऊपर गया, अब दोबारा नीचे आ रहा है। अब जैसे ये वाले लाइन को सपोर्ट लेता है और इसको ब्रेक करता है तो हम क्या देखते हैं, ये गैप देख रहे हो, ये गैप, ये गैप जो है ये अभी तक फिल नहीं हुआ, तो ये गैप को मार्केट फिल करने आ सकती है, जो कि आ रहा है 10,480 का लेवल। ठीक है, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ 10,480 के नीचे शॉर्ट करो। इतनी बात आप लोगों को समझ में आई, क्लैरिफाई हुई। हल्के हल्के पॉइंट्स हैं जो आप लोगों को क्लैरिफाई करवाऊंगा तो आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आने वाला है। तो यहाँ पर जाके आपको ऑलरेडी फायदा मिलना शुरू हो जाएगा। ठीक है, अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग एक OPTION STRATEGY की तरफ बढ़ते हैं और वहां पर मैं आपको दिखाता हूँ। उससे पहले एक चीज और दिखाना चाहूंगा कि यार हमने टॉप टू बॉटम अप्रोच तो ले लिया, अब हम एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट ये भी ले लेते हैं जो बॉटम से लेकर आज तक का हाई था। ठीक है, ये वाला बॉटम और इसका फिबोनाची क्या बता रहा है कि कहां तक का टारगेट बैठता है। अब इसका फिबोनाची की अगर मैं बात करूं तो इसका टारगेट क्या बता रहा है, ये वाली लाइन होगी, तो ये वाली लाइन कहां पर आ रही है, ये वाली लाइन का लेवल क्या आ रहा है 10,100 का, 10,100 का। मतलब सारी चीजें बता रही है कि भाई 10,200 से लेके 10,000 तक जा सकती है मार्केट। कब? अगर 10,480 के नीचे क्लोज कर जाए। अगर 10,650 के ऊपर बंद हो जाती है, ऐसे नहीं कि अभी 50 रुपए ऊपर चली गई तो मैं बाय बना लूंगा, वैसे नहीं, जो मैंने आपको अभी Strategy बताई थी कि नीचे एक कैंडल बने, फिर एक कैंडल बने, फिर ऐसे एक ब्रेक करे, ठीक है, तब हमें काम करना है। तो इस वीडियो को आप रेगुलरली थोड़ा बहुत वॉच करते रहिएगा, कभी भी ऐसा सिनेरियो बने तो आपको याद रहे कि आपको ट्रेड लेना है। तो सारी चीजें मुझे बता रही है कि कैसे ट्रेड लेना है बाय और सेल में। अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग सीधा बढ़ते हैं अपने OPTION STRATEGY पे। तो उसके लिए मैं आप लोगों को एक, अ, नोट पैड में लेकर चले जाता हूँ और यहाँ पर आप लोगों को बताता हूँ। ठीक है, यहाँ पर मैं एक पेन का यूज कर लेता हूँ आप लोगों के लिए। अब यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर देखिएगा, यहाँ लिख रहा हूं मैं सीएमपी क्या है? 10,600। इस बात को ध्यान से सुनिएगा, 10,600 है सीएमपी, ठीक है। कॉपी पेन निकालिए, नोट करिए। अब आप लोगों को क्या करना है, ठीक है, अब आप लोगों को करना है भाई कि 11,000 का कॉल ऑप्शन, 10,000 का पुट ऑप्शन, ठीक है, बाय करना है। समझ रहे हैं आप मैं आपको क्या कह रहा हूं? 11,000 का कॉल ऑप्शन, 10,000 का पुट ऑप्शन आपको बाय करना है, ठीक है। सॉरी, यहाँ पर एक मिस्टेक है, ये नहीं है, 11,100 है, ठीक है। 11,100 का कॉल ऑप्शन बाय करना है, 10,000 का पुट ऑप्शन बाय करना है, ठीक है। और सारी सारे जो आपको लेवल दिए जाएंगे ये मंथली एक्सपायरी है, ठीक है। वीकली एक्सपायरी में कोई भी ट्रेड नहीं लेना है, मंथली एक्सपायरी में सारे ट्रेड्स होंगे, जो भी आपको भी और ऑप्शन Strategy बताई जाएगी। ये खत्म नहीं हुई है, बहुत फायदा मिलेगा, ध्यान से सुनिएगा। ये दोनों चीजें आपको एक साथ बाय कर लेनी है, 10,600 पे अभी जब ट्रेड कर रहा है मार्केट, ठीक है। ये दोनों मंथली में हमने बाय कर ली, अब इसे अभी रख के भूल जाओ। अब हम लोग बढ़ते हैं आगे। आगे क्या है, ये पॉइंट हो गया क्लियर। अब आगे क्या है, ठीक है। अब अगर Nifty दस हजार पांच सौ, फोर फाइव एट्टी, अगर Nifty ten thousand five eighty के नीचे जाती है, अगर Nifty कल या परसों जब की बात कर रहा हूँ 10,580 के नीचे जाएगी तब की बात हो रही है ये, ठीक है। यहां पर मैं आपको ऐसे दिखा देता हूँ, इसके नीचे क्लोज करेगी तब हमें क्या करना है, हमें क्या करना है, हमें 10,500 का put call option, sorry put option, एक सेकेंड, हाँ, हमें 10,500 का पुट ऑप्शन को बाय कर लेना है, ठीक है। 10,000 के 500 के पुट ऑप्शन को हमें क्या करना है, बाय कर लेना है। अब मैं इसके, अब देखिए मैं आप लोगों को ना वो नहीं बता रहा कि इसका प्राइस क्या है, किस प्राइस पे बाय करना है, क्यों? क्योंकि कल खुलता ही मार्केट प्राइस लेवल चेंज हो जाएंगे और कब 10,580 तोड़ेगा, कब उसका प्राइस होगा, तो वो आप खुद ही देख लीजिएगा। अपनी वॉच लिस्ट पे ये सारे स्ट्राइक प्राइस अपने रख लीजिएगा ऐड करके। तो जब भी ऐसी चीजें ब्रेक हो, जब भी 10,580 ब्रेक हो, जो भी प्राइस दिखा रहा होगा उस प्राइस पे बाय कर लेना। अभी भी कह रहा हूँ वीकली एक्सपायरी नहीं, मंथली एक्सपायरी है। 10,500 का पुट ऑप्शन बाय कर लेना। टारगेट क्या होगा, 10,515 का, ठीक है, 10,515 का। स्टॉप लॉस क्या होगा? 10,645 का, ठीक है। अब मैं आपको वो, अब आप सोच रहे होंगे यार ये वाला मैं आपको टारगेट और स्टॉप लॉस क्यों नहीं बता रहा, इस पे क्यों नहीं बता रहा, क्योंकि मैंने अभी भी आपको बताया कि मुझे नहीं पता कि वो उसका लास्ट ट्रेडेड प्राइस क्या होगा उस दिन जब ये 10,580 तोड़ेगा। तो जब भी आपको स्पॉट प्राइस पे Nifty, अब जब भी आपको 10,515 पे मिले तो जो भी इसका प्रॉफिट दिख रहा होगा तब आप एग्जिट कर जाना, और जब भी आपको 10,650 पे मिले तो जो भी इसका लॉस दिखा रहा होगा तब आप एग्जिट कर जाना। एग्जिट सब में करना है, ये टारगेट और ये स्टॉप लॉस मेंटेन करके रखना है, ये नहीं कि लॉस दिखा रहा है तो मैं होल्ड करे रखूंगा, चाहे प्रॉफिट दिखा रहा है तो मैं होल्ड करे रखूंगा। एग्जिट करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हमने ये, ये भी कर लिया। अब अभी मैं आपको बता रहा हूं, अगर 10,600 से Nifty नीचे आती है 10,000 तक तो कैसे ट्रेड लेना है। अगर Nifty ऊपर जाएगी तो उसका आपको अलग बताया जाएगा। अभी, अभी सेल साइड का सारा बता रहा हूँ। इतना हो गया, हमने ये वाली पोजीशन से एग्जिट कर दिया, ये वाली पोजीशन से एग्जिट कर चुके हैं। प्रॉफिट की बात कर रहा हूँ, अभी हमने प्रॉफिट पे एग्जिट कर लिया। उसके बाद क्या है अगला, ये थर्ड, ये तो फर्स्ट हो गया, ये सेकंड हो गया। अब थर्ड क्या है, हमें क्या करना है कि Nifty अगर 10,480 को तोड़ती है नीचे की तरफ और क्लोज करती है तो हमें क्या करना है, हमें 10,200 का जो पुट है उसको बाय कर लेना है। टारगेट क्या होगा, और ये दो लॉट कह रहा हूं मैं, सारे एक लॉट थे, ये दो लॉट है, मतलब अगर आप इसमें दो करोगे सब में तो इसमें चार करना, समझ रहे हो, दुगना होना चाहिए इससे, ठीक है। इसके दो लॉट बाय कर लिए। पहला लॉट, ये पहला लॉट का टारगेट बता रहा हूं मैं, पहला लॉट का जो टारगेट होगा वो होगा 10,425 का, ठीक है। स्टॉप लॉस सबका सेम है, 10,425 के में आए तो पहला लॉट एग्जिट कर दो। दूसरा लॉट का जो टारगेट होगा वो होगा 10,280 का, समझ रहे हो इस बात को जो मैं कह रहा हूं। और स्टॉप लॉस क्या है, हमारा जो स्टॉप लॉस है वो है 10,480 पे के नीचे ट्रेड करना है तो हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा 10,605 का। सॉरी, इसे हटा देता हूं मैं, हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा 10,605 का, समझ रहे हो। हमने ये सारी चीजें कर ली। अब यहां से भी हमने एग्जिट कर लिया, एग्जिट सबसे करना है, ठीक है। अब चौथी चीज में आ जाओ। अब चौथी चीज क्या हो गई कि अगर Nifty दस हजार एक one seventy five, ten thousand one seventy five के नीचे बंद होती है तो हमें क्या करना है, हमें 10,000 का पुट ऑप्शन ले लेना है।
बाय कर लेना है। टारगेट क्या होगा? 10,080 और फर्स्ट टारगेट, सेकंड टारगेट क्या होगा? 10,030 का। समझ रहे हैं? ये भी दो लॉट हैं, दो लॉट हैं, ये सारी बातें ध्यान से सुनिएगा। दो लॉट, फर्स्ट टारगेट यहाँ एग्जिट करना है एक लॉट, सेकंड लॉट यहाँ एग्जिट करना है। स्टॉप लॉस हमारा क्या होगा? 10,260 का, ठीक है, 10,260 का। सारी चीजें बता दी कि 10,600 से जब तक 10,000 आएगा आप इसमें भी पैसा कमा लोगे, इसमें भी पैसा कमा लोगे, इसमें भी पैसा कमा लोगे, तीनों चीजों में आपने पैसा कमा लिया। ये नहीं कि अगर मैं आपको बोल रहा हूँ 10,500 की पुट रखो तो आप 10,000 जब तक 10,000 नहीं आएगा तब तक 10,500 की पुट को रखे रखोगे सोच के कि मुझे बहुत फायदा मिलेगा। ये नहीं करना। क्यों मैं आपको ये अलग अलग पुट बाय करवा रहा हूँ, सीधा आपको मैं 10,500 की पुट ही क्यों नहीं आखिरी तक बाय करवा रहा? क्योंकि बीच में से कभी भी रिवर्सल आ गया तो भाई आपने जितनी भी पैसा कमाने में मेहनत करी है तो वो सारी आपकी वेस्ट हो जाएगी, समझ रहे हो? तभी आपको कहता हूं कि यहां पर आ जाए तो निकल जाओ। जब तक आपने यहां निकल गए, जब आ जाए 10,115 आ गया, आप निकल गए वाला। उसके बाद अगर जब तक 10,480 ब्रेक नहीं करता तब तक आपको कोई ऑप्शन ट्रेड नहीं लेना है, भी तो पैंतीस रुपए ही नीचे। तो इसलिए कहता हूं एक साथ 10,500 की पुट को लेकर होल्ड मत करो। आप क्या करो, अलग अलग लोगे तभी फायदा मिलेगा। ये भी हो सकता है कि 10,500 से भी ऊपर चले जाए, तो कैसे ट्रेड करोगे? अगर आपने 10,500 का ले रखा होगा तो, तो भाई आपको अनलिमिटेड लॉस भी मिलते रहेगा, ठीक है। सारी बातों को ध्यान से सुनना चाहिए। अब आपके दिमाग में एक बात और आ रही होगी यार इन दोनों चीजों का क्या करना है, जो ये दो चीजें होल्ड करी हुई थी, बात समझ रहे हो? अगर दस हजार हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग तो 10,500 के नीचे से हमें फायदा मिल रहा शुरू हो रहा है। तो यार ये बात देखो कि ये दोनों चीजें मैंने होल्ड करी है। फॉर एग्जाम्पल अगर 11,100 की अगर मैं कॉल ऑप्शन की बात करूं, वो चल रही है 100 रुपए में, 10,000 की पुट ऑप्शन चल रही है 100 रुपए में, तो हमने 10,000 की पुट ऑप्शन बाय कर रखी है, तो ये कितने की हो जाएगी? ये 500 से 600 रुपए की हो सकती है अगर 10,000 आ जाता है। ये हमें होल्ड करे रखना है। और यहाँ पर इस वाली पोजीशन को हम एग्जिट कब करेंगे? हम इस वाली पोजीशन को, ऊपर वाली जो कॉल ऑप्शन है, इसे हम एग्जिट नहीं करेंगे, ठीक है। जब तक ये वाला लेवल ब्रेक नहीं होता तब तक हम दोनों पोजीशन में से किसी को भी एग्जिट नहीं करेंगे। जब तक ये वाला लेवल नीचे की तरफ ब्रेक नहीं होता तब तक हम इन दोनों में से कोई पोजीशन को एग्जिट नहीं करेंगे। अगर ये वाला लेवल आ जाता है इसके आसपास 10,100, 10,200 तक आ जाती है Nifty, तो क्या होगा, ये वाला जो कॉल ऑप्शन है ये जीरो हो जाएगा, बट इसमें तो अनलिमिटेड फायदा मिल जाएगा। 100 रुपये यहाँ से जाएंगे, यहाँ से 500 रुपये आएंगे, 400 रुपये का फायदा। अगर ये ग्यारह, ग्यारह हज़ार एक सौ तक चले जाता है तो ये जीरो हो जाएगा और इसमें हमें अच्छा खासा फायदा मिलेगा, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ों को आपको रखना है। सारी चीज़ें आप लोगों को क्लैरिफाई करके मैंने दे दी है। अब ये आप लोगों को बताया गया है कि Nifty जब नीचे जाती है, अगर अब Nifty ऊपर जाती है तो हमें कैसे ट्रेड करना है, ठीक है।
हाँ, अब Nifty अगर ऊपर जाती है तो हमें कैसे ट्रेड करना है। अभी Nifty का करंट प्राइस है दस हजार छह सौ, ठीक है। वो दो चीजें तो अभी तक हम लोगों ने होल्ड करी हुई है, जो हम लोगों ने ग्यारह हजार एक सौ की कॉल ली है या दस हजार की पुट ली है, ठीक है, वो दोनों अभी भी होल्ड है, चाहे मार्केट ऊपर जाए चाहे नीचे जाए। अब दस हजार, दस हजार छह सौ पे अभी ट्रेड कर रहा है। अभी जो मैंने आपको वहां पर बताया कि क्या होता है, अगर Nifty दस हजार पांच सौ चालीस तक आती है और वहां तक आके बंद हो जाती है, उसके आसपास आके बंद हो जाती है, अगले दिन भी हम देख रहे हैं कि दस हजार पांच सौ पचास, दस हजार पांच सौ से लेकर दस हजार छह सौ के बीच में बंद हो रही है, ठीक है। अगर दो दिन दस हजार पांच सौ से दस हजार छह सौ के अंदर बंद होती है Nifty, और तीसरे दिन, थर्ड डे की बात कर रहा हूं मैं, थर्ड या फोर्थ, जब भी अगला दिन आए, और वो इस वाली कैंडल, ये देख रहे हैं, ये वाली कैंडल के ऊपर ब्रेक कर जाती है, जो कि अराउंड होगा दस हजार छह सौ पचास, तब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग करेंगे दस हजार सात सौ पचास की जो कॉल ऑप्शन है उसको बाय बना लेंगे, ठीक है। अभी नहीं कि अगर कल ही पचास रुपए ऊपर चला गया और मैं बाय बना लूं, ऐसे नहीं कह रहा मैं, अभी चार्ट्स पे जो मैंने एक्सप्लेन करा मैं उस हिसाब से बता रहा हूं, ठीक है। एक बार दोबारा बता देता हूं कि क्लियर हो जाए, वरना आप लोग बार बार परेशान हो गए। क्या मैं आपको बताना चाह रहा हूं, फिबोनाची का हमने टॉप टू बॉटम लिया था, टॉप से लेके बॉटम तक ये लिया था। मैंने आपको क्या कहा, मैंने आपको कहा भाई कि अगर ये यहां तक आता है कल Nifty, ये वाली लाइन ऐसे कैंडल बना दी, अगली कैंडल भी हम देख रहे हैं ऐसी बनी हुई है, जब तीसरी कैंडल इसके ऊपर जाती है हम लोग उसी टाइम बाय बना लेंगे, और इसके ऊपर कहां तक जाएगी, दस हजार छह सौ पचास ही ऊपर जाएगी, तो दस हजार छह सौ पचास के ऊपर अब बाय बनाएंगे। ये नहीं कि कल के कल ही अगर यहां से ही ऊपर चली जाती है कैंडल तो मैं बाय बना लूंगा, नहीं बनाएंगे तब तक हम बाय, ठीक है। इस बात को ध्यान रखना है, आप कंफ्यूज हो गए तो पैसा लूज करोगे। तब हम लोग दस हजार सात सौ पचास की पुट ऑप्शन को बाय बना लेंगे, ठीक है। बट हम लोग ने पुट की ऑप्शन को बाय बना ली, टारगेट क्या है, टारगेट हमारा है दस हजार आठ सौ पचास का, स्टॉप लॉस क्या है दस हजार छह सौ अस्सी का, ठीक है। और हम लोग एग्जिट कर जाएंगे। और अगर बाय चांस अगर ऐसा नहीं आता, अगर जो मैं बता रहा हूं अगर ऐसा नहीं होता, ठीक है, कि ऐसे दो कैंडल बनती है और वैसे जाती है वैसे जाती है, सीधा आप कल से ऊपर ही बढ़ना शुरू कर जाती है, तो हम लोग क्या करेंगे, तब हम लोग वेट करेंगे दस हजार सात सौ पचास के ऊपर निकलने का, ठीक है। हम जो दस हजार छह सौ से दस हजार छह सात सौ पचास के बीच में कोई ट्रेड नहीं लेंगे, नो ट्रेड, ठीक है। ये कब बता रहा हूं, कल अगर सीधा ऊपर जाने की कोशिश करें, अगर जैसी दस हजार सात सौ पचास के ऊपर जाती है हम क्या करेंगे, दस हजार नौ सौ की कॉल ऑप्शन को लेंगे, बाय कर लेंगे।
दो लॉट बाय करेंगे, मैं कह रहा हूं दो लॉट, ठीक है, दो लॉट। पहला टारगेट क्या होगा? पहला होगा कि 10,850 और दूसरा टारगेट होगा 11,000 का, ठीक है। नहीं, दूसरा टारगेट 11,000 का नहीं होगा, दूसरा टारगेट हमारा होगा 10,965 का। हमने दो चीजें बाय कर रखी है, दो लॉट ग्यारह दस हजार नौ सौ की, जब 10,750 क्रॉस करेगा। दो लॉट है, पहला लॉट में एग्जिट करेंगे 10,850 पे, दूसरा लॉट एग्जिट करेंगे 10,950 पे या 960 पे, ठीक है। अब उसके बाद ये हमने एग्जिट कर दिया। अब उसके बाद अगर Nifty 11,035 के ऊपर क्लोज कर दे तो हम लोग क्या करेंगे, 11,200 की कॉल ऑप्शन को बाय कर लेंगे। सारी मंथली एक्सपायरी है, दो लॉट बाय करेंगे। पहला लॉट का टारगेट क्या होगा, दस ग्यारह हजार अस्सी और दूसरा क्या होगा 11,180, ठीक है। हमने मतलब हमने क्या कर लिया, 11,200 से लेके 10,000 तक Nifty जिसके बीच में रहेगा, अगर इसके पूरे के बीच में रहेगा तो हम पैसा ही पैसा कमाएंगे, ठीक है। मतलब 10,600 के नीचे भी अगर जाता है तो भी हमें पैसा मिलेगा, दस हजार, अ, छह सौ के ऊपर जाता है तो भी हम पैसा कमाएंगे। दोनों तरीकों से आपको बता दिया है कब प्रो-, कब एक कॉल ऑप्शन लेना है, कब एग्जिट करना है, फिर अगले कॉल ऑप्शन में घुस के एग्जिट करना है, फिर कब अगले कॉल ऑप्शन में एंट्री मार के एग्जिट करना है, और वैसे ही आपको सेल साइड में बता दिया गया है, ठीक है। ये सारी चीजें नोट करिएगा। और ये तो होल्ड ही है, ये दोनों चीजें होल्ड है। क्यों? ये जब जीरो हो जाएगा तब हम एग्जिट कर देंगे और इसमें हमें फायदा मिल जाएगा, या फिर अगर मार्केट ऊपर जाती है तो ये जीरो हो जाएगा और इसमें हमें बहुत फायदा मिल जाएगा, ठीक है। दोनों चीजों को हमें होल्ड करके रखना है। क्लैरिफाई हो गया? प्लीज कॉपी पेन करके एक बार प्रीवियस जाके दोबारा नोट करिएगा, अपनी अच्छी हैंड राइटिंग में नोट कर लीजिएगा। और अगर आप लोगों ने ये बहुत अच्छे से अपनी कॉपी में बना लिया तो प्लीज एक मुझे इसका फोटो भी भेज देना, ठीक है। आप मुझे टेलीग्राम पे या मेरे नंबर पे या मेरे मेल पे आप लोग मुझे एक अच्छा सा कॉपी पेन पेपर पे ये सारी Strategy जो मैंने आपको बताई है ये नोट करके आप मुझे एक बार मेल भी कर सकते हैं या मुझे टेलीग्राम पे फोटो भी भेज सकते हैं। तो उसके लिए मैं आप लोगों को शुक्रिया कहूँगा, ठीक है गाइस। तो ये वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, बहुत अच्छे और इजी वे में आप लोगों को मैंने बता रखा है। प्लीज इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, मेरे चैनल के साथ बने रहिएगा। अभी सब्सक्राइब करिए कि अगर आपको ऐसी मोटिवेशनल वीडियोस और बहुत अच्छे तरीके से चाहिए। सो मैं shivanshbhasin मिलता हूं आपसे अगली वीडियो पे। Signing off.